दिस्क्लेमर पढ़ना अनिवार है और मेंडेटरी है क्योंके मैं सेवी रेजिस्टर नहीं हूँ, I am not सेवी रेजिस्टर जाई जीनेंद्रा, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का निप्टी, बैंक निप्टी, ओप्शन और डाटा इनैनेसिस करेंगे, कल वीकली एक्सपायरी भी है, तो सिर्षक के कल के 18,800 एक्सपायरी होगी, लग तो वही रहा है, 18,800 के पास आसपास होनी चीए एक्सपायरी, और आज का दिन केसा गया, पहले आपने कोल दिये थे, कोल, स्वाडी, पूर्ट दिये थे, और बैंक निप्टी के पूर्ट दिये थे अपने, और दोनों ही हीट हुए है, सुबह अच्छा प्रोकेट मिला, उन्तिस-तिस रुब्या में पूर्ट दिये थे मैंने, वो उन्पचास भी का, और उसके बा एक सो अठतर पकड़के दिया, और तीन सो साट असे तीन सो दिस के पास मैंने वीडियो बना के डाला था, कि प्रोफिट बूक कीजा, यह उपर तीन सो साट से तीन सो अस्ति जा सकता, और एक सेट तीन सो नबबे तक गिया, और वहां से फिर नीचे आ गिया, उसके बाद लास तीन बजे मैंने 9.25 का भाव में ठारा आठसो का कोल काथा, 9.25 पैसा में, जब मैं वीडियो बना रहा था, तब 11.30 का भाव था, तो मैंने वीडियो बना के रेडी कर गे रखा सवानो के पास लीजी, आस-पास, और वीडियो बन किया तब मैंने देखा तो 8.80 पैसा ह तुरंद मैंने वीडियो पोस्ट किया पोस्ट होते होते ही 12 तेरह हो गया और जिनों ने भी लिया तेरह चोदा में और अपने जो टार्गेट दिया था 35 का बीटी एस्टी कम हीरो जिरो था तो आजी 10 से 12 में खेला हो गया और 35 सुप्य भी किया और जिनों ने लिया होगा उनको अच्छा प्रोफिट होगा और मैंने लिग भी दिया था टेलिग्राम चेनल में कि प्रोफिट बुक कर ले कल का कल देगे जब आज नौर्विय का 36 मिल रहा तो अपने क्यों लेकर याविस बजात हो और उसके बाज अब आज के डाटा एनालिसिस करेंगे अपने डाटा देखिए डाटा में ऐसा है कि क्लाइंट पूरा मंदी में है तो यह लोग तेजी का सोधा बनाया है और कल भी बजार उपर की और ही जाना चाहिए इनकेस आज फेट का मीटिंग है और कुछ बोल दे है इनकेस डाउन खुले हो बेज जी जग हीरो जीरो लिएगा कोल पैसा मिलेगा ही मिलेगा यह आपको मैं बता देता हूं तो चलिए अपने स्टार्ट करते हैं फटाफट इस स्लाइट्स वीडियो इस पोर एज्यूकेशनल एंड लर्निंग परपस और यह डाटा है आपक अपने उसकी अनालिसिस करेंगे क्लाइट ने आज आट एर साथ सो बीस कॉंट्राक बेचे तो अब उनके बढ़के हो गए चोबीस एर चार्सो पंचानवे दिया है इने च्छतिसो चौतर च्छतिसो तीसो तीनातर कॉंट्राक बाई किये तो अब उनके घटके अठ्वन एक लाग दो जाट चोबीस कॉंट्राक अभी भी सोट चल रहा है एफाई ने 11,746 कॉंट्राक बाई की है जिसमें फ्रेस बाई 7,154 कॉंट्राक है तो नेट वेसिस में अब वो एक लाग 2,664 कॉंट्राक बाई जोन में आ गये है और प्रोन आज 6,699 कॉंट्राक बेचे तो उनके सेल रहते है अब 19,545 इंडेक्स कॉल में देखे क्लाइंट आगे एक लाग 80,000 तकरीबन एक लाग 80,000 सोल्ड की है कॉल तो नेट बेसिस में 2,88610 कॉंट्राक तो बस यही कल बजार को ऊपर की ओर ले जाएगा एफाई ने 68,399 कॉंट्राक बाई की है बाई में क क्याने के जो उनकी बाई की पोजिशन थी लोंग इंडेक्स को वह उन्होंने सेल की है तो उस बोलके मुझे लग रहा है कि बाई में आ रहा है तो दो लाग सतर यार 616 कॉंट्राक उनके रहते हैं और प्रो ने एक लाग 11,160 कॉंट्राक बाई की है तो कल एक लाग 23,884 कॉंट्राक थे तो वो पूरा अन्वेंटिंग कर दिये सिब 12,724 कॉंट्राक की उनके सेल है माने कोल से वो निकल गए है इंडेक्स पूर्ट में कि क्लाइन ने एक लाग 33,879 कॉंट्राक बाई की है तो अब उनके नेट पोजीशन रहते हैं एक लाग 55,720 कॉंट्राक इंडेक्स पूर्ट में वो पहले बेच के गद चलते थे यानि तेजी खेलते थे अब वो लोंग में आ गए इंडेक्स पूर्ट में यानि मंदी में इंडेक्स फ्यूचर बेचे हैं इंडेक्स कॉल बेचे हैं और इंडेक्स पूर्ट बाई की हैं तीनों जगा उन्होंने मंदी खेलिए और डियाए ने 6,774 कॉंट्राक बाई किये तो अब उनके बढ़ जाते इंडेक्स पूर्ट में लोंग 38,727 और णेने 6,215 कॉंट्राक बेच्ट दिये तो कल तक कैल लग 35,427 लोंग के घड कर 1099,23 परो ने 144,39 कॉंट्राक्स बेच्ट दिये तो यानि क्लाइन ने लिए और इन्होंने बेच़ दिये ऑ उसके सामने और नेट बेसिस पे तीन लाग तीन एजार छेसो साथ कोंट्राकिंग के इंडेक्स पूट में सोट चल रहे हैं यानि तेजी केल है अब कंक्लूड यह खल बजार गेप डाउन खुले तो बाई करना है 100% पैसा मिलेगा और इनकेस गेप अपी खुल दे तो अपने हैट में एक हो वीडियो अजनी पनाओगा इसी में हीरोजीरो डाल दिये निप्टी बेंग निप्टी के और निप्टी में तो कल पूलीस है कल तक है फुलीस फिर अपने को ज्यादा पूलीस नहीं पने इंट्राट ही करना है चलते नेक्स लाइइं अस पर प्रॉइजेनल डाट्र अब बढ़ रहा है चार तक आने से खत्रा होता है एफाइए ने केस में नेट 910 क्रोड का बाइग कि नोजर का मुझे लग रहा है जो मेटो का डिल्पिल हुआ होगा उसी का है बड़ा फिकर इतना और दिया इने चार या 56 क्रोड का बेचे है और क्लाइन पर अधर पकड़ लिए उन पर चार या नो सो चोगन का तभी तो यह नोजर फिकर मिलेगा अठाइस से तो डिसेंबर के लिए है यह आज बुदवार के है यह करेंट डाटा मेंने लिखे हुए है डोलर इंडेक्स 106.40 चल रहा है यूएस टू यार बॉन चार पुन तिरपन टेन यर बॉन तीन पुन अठाटर और एसे पी फानेट विक्स फ्यूचर बाइस पुन बारा क्रूड ओइल अभी 6580 है मैं जब वीडियो बना रहा हूं पोने नों बजे और गोल्ड वन केजी 2510 और सिल्वर एमसी एक्स 62,431 यह करण भाव है सारे अगर आप वीडियो यहां तक देखे हो तो वीडियो को अंग तक जरूर से देखे और वीडियो से आपको कोई बेनिफिट होरा लर्निंग परपस में तो वीडियो को ज़्यादा से ज्यादा लोगों को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना ना बोले और इस चैनल से जो नए जुड़े है चैनल के सप्पोर्ट के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर से करें दीए करें लिंक पर आप यूटूब में जोइन नहीं सकते हो फेस्बुक पेज में आप लोगिन कर सकते हो और टेलेग्राम चैनलने भी जोइन हो सकते हो इंट्राडे थस्टे एक बिसंबर 2022 के लिए बैंग निप्टी स्पोर्ट बिलो 43,330 के नीचे हो तभी सेल करना चीजिए और उपर में रेजिशन इसका 43,415 और 43,590 तक जा सकता है सेल और राइस रहेगा सपोर्ट नीचे में 43,150 और 42,950 तक आ सकता है यह बैंग निप्टी के मूविंग एवरेज यह फाइडे देखिए 43,73 है और टेंटे 42,780 है और डेली में आरे साइटर पॉंट बासट और स्टोके स्टिम 92.62 वीकली में 71.62 और 98.24 ओवर बॉर्ड में चल रहे हैं कॉंट्राक में 28,30,925 ओपन इंट्रेस 28,21,25 ओपन इंट्रेस गटे है 14,425 हुआ है और स्पोर्ट क्लोजिंग 42,231 ही सोट कवरिंग दिखाई दे रहे हैं और मनी कंट्रोल साइट से PCI डाटा 1.02 यह थोड़ा वर्बोट में आगे आ है तो कल सेकंड आप से करेक्षर आना चीज़ा है यह ठाल से जो डिसेंबर के लिए बैंक निप्टी PCI जो मैं मनाता हूँ डेली PCI 4.99 है मंतली PCI 1.15 है और पाटरली 1.15 है और विक्स 13.80 पर क् यह देखिए बैंक निप्टी के 43,500 का पूट है विकली वाला मने कल हीरो जीरो वाला जहां घटे हुआ 155 से 121 का रेंजमें लीजिए सपोर्ट 62 का दिया है और रेलिसेंस उपर में 375 और 355 के ऊपर फिर 455 तक जा सकता है तो यह मैंने फिगर बनाया हुआ है यदि कल मिले नीचे में 121 के पास या थोड़ा वेट कीजेगा तो और सस्ता में मिल जावे तो 60 का फिर यदि और सस्ता में मिले 50-60 के पास तो फिर वो जीरो तक बिड़ा दीएगा इंटरडे थर्सडे एक डिसमबर 2022 ले बैंक निप्टी 43-300 का फूर्ट नेक्स्ट वीक वाला है अगले वीक वाला यानि 8 डिसमबर वाला जहां घटे मां 282 के पास लीजिए सपोर्ट 225 और 180 क्लोजिंग बेस रहेगा माने 100 पोईन का पकड़ी है स्टोप लोज और वेट क सकता है इंटरडे थर्सडे एक डिसमबर 2022 के लिए बैंक निप्टी 43-500 का कोल नेक्स्ट वीक वीक वाला है जहां बड़े हुआ 330 के पास बैश सकते हो और रेजिशन उपर में 395 का लगा दीजिए और सपोर्ट 192 और 135 तक आ सकता है और या तो नीचे भी हो 330 के नीचे तो भी आप बेश सकते हो बिलो 330 के नीचे बेश सकते हो फिर अब 250 59 का क्लोजिंग दिया है साइद 289 से घूम जाओ है तो वहां भी आप बेश सकते हो स्टोप्लोस 395 का रखिया सपोर्ट 192 और 135 तक आ सकता है इंट्राडे थास्टे एक डिसेंबर 2022 के लिए निट्टी स्पोर्ट लेवल बिलो 18780 के नीचे सेल जोन में रहेगा सपोर्ट नीचे में 18730, 18644 और 18616 तक आ सकता है उपर में 18844 और 18895 तक जा सकता है सेल ओन राइस में ने लिखा हुआ है तो उपर के लेवल में आप बेच कर भी ट्राइ कर सकते हो कि यह निफ्टी के मुविंग यवरेज है देखिया फाइडे मुविंग यवरेज 18570 और 10 डे 18426 डेली में आरे साइट 73 है स्टोकेस्टी 92 है विकली में 68 है और विकली में 97.40 है स्टोकेस्टी कोंट्राक में 860,90,30 अपन इंटरस्ट एक करोड़ 24,13,300 और अपन इंटरस्ट एड हुआ है 4,1350 यानि लॉंग बिल्ड अप हुआ है क्लोजिंग 18,708 विक्स 13.80 है PCR 1.5 और PCR बढ़के आया रहा है यह मनी कंट्रोल साइट का PCR है लेकिन PCR बढ़के आया तो उपर के लेवल से कल सेल जरूर जाएगा यदि इनकेस गेपप खुलेगा तो मुझे नहीं लगता है 1.5048 पर क्लोजिंग दिया है यह मैं जो PCR बनाता हूं वो है PCR भी देखे आपना भी 1.60 आ रहा है और मंथली 1.45 आ रहा है और क्वाटरली 1.52 मैंने ओवरबॉट में है करेक्शन तो जरूर है कल कंफर्म है अब ये इंट्राडे थास्टे हिरो जिरो है एक दिसम्बर के लिए निट्टी 18,800 का पूट विकली वाला जहां भेटे हुआ 25 से 18 का रहिंग में ले सकते हो support इसलीह दिया के कि कुई बोले के क्या करे उसले में ने साले साथ के दिया लेकिन हिशाब से हिरो जिरो में जिरो ही होisons 25 से 18 का रहिंग में कहीं की ले सकते हो support 0 और रहियंजर उपर में एक सो तीन तक जा सकता है कि यह दूसरा कोल है इंट्राडे थरस्टे एक दिसेंबर बोजरवास के लिए निफ्टी 18,800 का कोल विकली वाला माने हीरो जीरो है कल जहां घटे मां 13 रुपया के पास ले सकते हैं जो आज अपने दिये थे 925 में 9 रुपया 25 पैसा में लेने को सवानों में और 36 रुपया भ तो यह तेरा रुपया में मिल जाए तो इसको लेना चाहिए और सपोर्ट जीरो रखिए रहिशन उपर में 38 और 52 तक जा सकता है और उपर में चाहिए तो आप बेच भी सकते हो बावन के उपर में कहीं भी बेचिया 90 का स्टोप्रोस लगा किया पैसाट के पास यह बहुत तरक के पास भी बेच सकते हो 15-20 पॉन जहां भी बेचो 20 पॉन का स्टोप्रोस लगा किया तो उसमें भी आपको बेनिफिट साथ मिल सकता है इंट्राडे थर्सडे एक डिसमबर 2022 के लिए निफ्टी 18,800 का कोल नेक्स्ट वीक वाला है जहां बड़े हुआ 165 का अरपास बेचना चाहिए रेजिशन उपर में 155 रखिये और सपोड 108 और 89 तक इंट्राडे थर्सटे एक डिसमबर 2022 के लिए निफ्टी 18,700 का पूठ है नेक्स्ट वीक वाला है जहां घटे हुआ 166 से सत्तावन के पास लिए और सपोर्ट जो रहेगा चाली सुप्या क्लोजिंग बिस रहेगा माने तीम पंद्रा का स्टोपलोस रहेगा रेजिशन उपर में 122 मेने लिखा हुआ है तो यह आप देख लेगे अगर आपको Community, Forex, Stocks Market and Option Level से Learning में Benefit हो रही हो और इस content से भी आपको कोई Benefit मिलता हो तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को Like, Share और Subscribe करना ना बोले इस स्लाइट वीडियो इस पर एजूकेशनल लेर्निंग परपास ओनली थैंक यू फॉर वाचिंग आवर चैनल मिलते हैं कल एक नए वीडियो के साथ तब तक के लिए जाई जेएं